राधे राधे दर्शकों, आज के इस एपिसोड में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुर भिंडी के कुरकुरे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में इतना टेस्टी जिसका स्वाद आप भुलाए नहीं भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, और वो भी है बचे हुए घोल से। लेकिन इसे बनाने से पहले आप मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो शुरू करते हैं। तो भिंडी के कुरकुरे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने भिंडी ली हूँ और ये भिंडी को मैं कोई भी साइज़ का ले सकते हैं, छोटा हो या बड़ा। तो मैं यहाँ पर भिंडी को अच्छी तरह से वॉश कर कर कुछ देर के लिए छोड़ दी हूँ ताकि इसका पानी सोख ले। अब मैं इसके भिंडी को चार स्लाइस में कट कर लूँगी। तो ऊपर से बॉटम और नीचे से डाउन भी कट कर कर फिर मैं इसे यहाँ से डिवाइड कर कर और बीच से चीरा लगा देंगे। तो इस तरह से आप भी कट कर लीजिएगा और भिंडी कोई भी साइज़ का हो आप कटिंग इसी तरह से कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने सारे भिंडी को कट कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी वो बचा हुआ घोल तो मैंने बनाया था पकौड़ी, जिसकी रेसिपी अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर अभी देखिए, बहुत ही टेस्टी है वो खाने में। तो यहाँ पर मैंने इसे मिक्स कर दिया और फिर मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी चावल का आटा ताकि ये थोड़े कुरकुरे लगे। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी मैगी मसाला टेस्ट के लिए और थोड़ा सा ऐड कर दूँगी सॉल्ट, क्योंकि बेसन के घोल में सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हुए थे तो मैं कुछ भी इसमें ऐड नहीं करूँगी। और अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा और मसालेदार बनाना तो आप ऐड कर सकते हैं। फिर मैं इसे कुछ देर के लिए रख दूँगी। अब कुछ देर के बाद मैं इसे गर्मा गर्म तेल में डीप फ्राई करूँगी। तो मैं इसे गर्मा गर्म तेल में डीप फ्राई कर लेती हूँ और मैंने तेल को यहाँ पर पहले से ही पहले से ही तेल को गर्म करने के लिए रख दिया था। अब मैं इसमें डीप फ्राई करूँगी और इसे आप हाई फ्लेम पर कुक करिएगा और जब आप इसमें भिंडी ऐड करिएगा तो उसे चलाते रहिएगा, नहीं तो भिंडी आपस में चिपक जाएगी। ये बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। आप बाहर के कुरकुरे खाना भूल जाएंगे जब आप एक बार सिर्फ और सिर्फ एक बार इसे अपने घर पे बनाएंगे। तो देखिए धीरे धीरे गोल्डन ब्राउन होते जा रहा है। तो इसे हम कुछ देर के लिए और पकाएंगे। अब ये अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो हम इसे निकाल लेते हैं एक बर्तन में। यहाँ पर तेल को हम जल्दी छानने के लिए एक छमोटा में इसे छान लेंगे। तो इसे अच्छी तरह से हम छान लिए हैं और इसे हम निकाल लेंगे बाहर। तो इसी तरह से हम और भी भिंडी को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं सारी भिंडी को फ्राई कर लेती हूँ थोड़े थोड़े कर कर।
तो देखिए यहाँ पर सारी भिंडी हो चुकी है फ्राई और वो भी बहुत ही क्रिस्प है। आप इसका साउंड सुनिए, देखिए ये कितना क्रिस्प है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही टेस्टी। तो यहाँ पर मैं इसे थोड़ा सा गार्निशिंग कर लेती हूँ फ्राई किए हुए हरी मिर्च के साथ, क्योंकि इसके साथ मिर्च का मज़ा लेने में बहुत ही अच्छा लगता है। और साथ में है यहाँ पर बनी बनाई टमाटर की चटनी, आप इसकी भी रेसिपी देख सकते हैं मेरी वीडियो पर। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म भिंडी के कुरकुरे और साथ में मीठी मीठी खट्टी खट्टी टमाटर की चटनी। अगर आपको मेरी वीडियो एक परसेंट भी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। और पूरी वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद।
আমি।